दोस्तों, एक मिक्स वेज मैंने ऐसे बनाया मतलब ऐसा ट्रिक लगाया ना जो खाए बस खाते ही रह गए। तरह तरह के सब्जियां डाल के ये रेसिपी मैं बना रही हूँ। मतलब ठेले में जो भी सब्जियां मिलता है ना, मैंने सारे सब्जी एक एक ले ली उससे। कद्दू है, साजन फली है, कठेल है, बीन्स है, पत्ता गोभी है और दालों में देखिए यहाँ पर राजमा, चने की दाल, छोला, ये मैंने भिगो कर रखे थे रात भर और मगज के बीज भी है। तो ये सारी चीज़ों से ये रेसिपी मैं बनाऊंगी। बिल्कुल अल्टीमेट veg recipe है यार, आप देखोगे तो बस बस देखते रह जाओगे यार, बस देखते रह जाओगे। इसे आप तो, तो देखना ही चाहिए इस रेसिपी को। पहले तो देखिए कुकर में हम पानी डाल देंगे आधा लीटर। इसमें सारे दाल और राजमा और छोला को देखिए मैं हाई फ्लेम पर पकाने वाली हूँ। 45 मिनट का टाइम लगा है मुझे टोटल हाई फ्लेम पर इन्हें मैंने पकाया। आधा चम्मच मैंने नमक भी डाल दिया इसमें। तो पहले दालों को पकाना ज़रूरी है क्योंकि ये क्या पकने में टाइम लगाता है, लेकिन पूरा रेसिपी तो हम कढ़ाई में बनाने वाले हैं। अब देखिए तेल डाल देंगे क्योंकि सब्जियाँ बहुत ज़्यादा है, इसलिए तेल भी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ली है। तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च, साबुत जीरा और कलौंजी ले लेंगे यहाँ पर। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। और कठेल को देखिए सबसे पहले हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। कठेल को थोड़ा सा फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, ये पकने में थोड़ा सा टाइम लेता है, इसलिए हल्का सा फ्राई इसे हम कर लेंगे पाँच मिनट तक। ढक के करना है। अलग से कढ़ाई में थोड़ा सा तेल मैं और लूँगी और थोड़ा सा पानी इसमें डाल दूँगी। हल्का गर्म होने के बाद आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो छोटा चम्मच धनिया की पाउडर और एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। ये मसालों को हम अलग से भूनेंगे, इससे क्या सब्जी में टेस्ट बहुत ज़्यादा आएगा और मसाले का तेल सेपरेट भी हो जाएगा। एक चम्मच पीली सरसों का पेस्ट मैंने लिया है, यहाँ पर देख सकते हो। और मेलन सीड्स मतलब मगज के बीजों को देखिए मिक्सी में ऐसे पेस्ट बनाकर मैंने ले लिया है। अब सिंपली इस मिक्सचर को हमें सुखा लेना होगा, ड्राई कर लेना होगा और तेल सेपरेट कर लेना है। तो ये हमारा जो मसाला है ना, इससे क्या बताऊँ यार, कोई भी सब्जी में ये मसाले आप थोड़ा सा डाल दोगे ना, सब्जी का तो चांद चांद लग जाएगा भाई टेस्ट में। अब देखिए तीस मिनट हो चुका है हमारे इन सब्जियों को, थोड़ा सा नरम हो गए है सब्जी। अब इसमें हम ये जो पत्ता गोभी है इन्हें भी डाल देंगे। पत्ता गोभी को मैंने लेट ही डाला है। अब एक छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। स्वाद अनुसार आप नमक डालिए, सब्जी में नमक का कोई क्वांटिटी नहीं होता, आपको जो जितना अच्छा लगे आप उतना डाल दीजिए। अब ढक के एक घंटा और पकाएंगे। तो एक घंटे के बाद देखिए सारे दालें हमारे रेडी है, राजमा दाल छोला सब रेडी है और मसाला भी बिल्कुल तैयार है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट हम इसमें डाल देंगे और हमारा ये सीक्रेट मसाला ना भाई चांद चांद लगा दिया है इस सब्जी में, क्या बताओ इसे। तो इस ट्रिक को तो आप ज़रूर फॉलो कीजिए, आपका सब्जी भी बढ़िया आएगा, बिल्कुल उभर कर आएगा यार सब्जी का स्वाद, सुगंध सब कुछ। तीस मिनट और हमने इसे पका लिया है। इसमें धनिया पत्ता और कसूरी मेथी डाल देंगे हम, लेकिन अभी भी तैयार नहीं है ये सब्जी। ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है ना, तो इसे पकाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। एक घंटा हम और इसे पकाएंगे। थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम लगा है क्योंकि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है सब्जी का। ये चैत के संक्रांत में बनता है बंगालियों के, तो ये रेसिपी क्या ट्रेडिशनल है, तो इसीलिए मैंने सोचा आपके साथ में शेयर कर लूँ। अब देखिए इसमें घी डाल देंगे लास्ट में। घी के बिना तो भाई स्वाद सुगंध दोनों ही अधूरा लगता है। ये मेरे घर पे बनी हुई घी है, इसका रेसिपी जल्दी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा। सब्जियां यहाँ पर कुछ खरीदी हुई है और कुछ मांग के मैंने ली है। और साजन फली है ना, ये तो हमने पेड़ों से तोड़ कर लिया है, इसलिए शायद बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है हमारा सब्जी। मैंने तो इतना स्वादिष्ट veg recipe कभी नहीं खाया, आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसे बहुत अच्छा लगता है और बहुत ज़्यादा बढ़िया बनता है ये रेसिपी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।